Hello everyone, welcome back to my class. Today's topic is my school. आज का topic क्या है? My school. My school मतलब मेरा विद्याले. हिंदी में हम क्या बोलते है? मेरा विद्याले. विद्याले का मतलब क्या होता है? School. तो आज हम पढ़ेंगे माइ स्कूल के बारे में. तो अब आप मुझे जल्दी से ये बताओ कि आपके स्कूल का नाम क्या है? आपके स्कूल का नाम क्या है? Euro Kids. क्या है आपके स्कूल का नाम? Euro Kids. और आप कौन सी ग्लास में पढ़ते हो? LKG में. Which school do you go? You go to Euro Kids. And which class do you read? You read in LKG. तो आज हम पढ़ने वाले हैं माइ स्कूल के बारे में या अपने स्कूल के बारे में. अच्छा स्कूल में क्या क्या चीज़ी होती है? आपको पता है? Classroom होता है, Playground होता है, Library भी होती है, जहां पे हम Books पढ़ते हैं. और क्या उता है? Canteen भी होती है. आपको पते हैं के Canteen क्या होती है? Canteen वो जब होती है, जहां पे हमें Snacks मिलते हैं. Packs जैसे के Chips और Patties और भी बहुत कुछ आइटम्स जो हैं हमें क्याने पीने के मिलते हैं, जिने हम Money दे के खरीच सकते हैं. ठीक है? तो यह बहुत कुछ चीजे हमारे Schools में available होती है. सब Schools में canteen नहीं होती है, बट Library, Playground और आपको Audio-Visual Room. Audio-Visual Room बता है आपको क्या होता है? आपके स्कूल में है Audio-Visual Room. Audio-Visual Room वह होता है जहां पे बड़ा आसा TV लगा होता है, जहां पे आपको Poem सिखाई जाती है, Stories दिखाई जाती है, आपके स्कूल में है? मैम के स्कूल में भी है. चलो, अब हम पढ़ते हैं My School के बारे में. So, let's begin the activity. Open page number 18. Trace the school bus and color it. Take the bus to the school through the maze. अब यहां पे क्या है? School bus है. School bus को trace करना और color करना का homework आपका है. मैम tracing नहीं करेंगी. Tracing कौन करेंगा? आप करेंगे. आप इसको trace करेंगे और इसको एक beautiful सा color देंगे. क्या देंगे? Beautiful सा color. Now, let's see. I study in Dash School. अब आपको क्या करना है? आपको यहां पे अपने school का नाम लिखना है. So, you go to school. Eurokins. Okay. I go to school by bus. Many students come to school by bus. I have a playground swimming pool in school. अब आप बताओ आपके school में क्या है? प्लेग्राउंड है क्या स्विमिंग पूल है? प्लेग्राउंड. So, we'll put a thing. My principal's name is? आपके principal का नाम क्या है? पूजा मैम. तो यहां पे आप क्या लिखो गया? मैम का नेम लिखो गया. लेके नाम पे आपको क्या करना है? मैम का फुल लेम लिखना है. Okay? So, आपको इस तरीके से भढ़ना है. फिल करना है यह blank. Now, अब activity आती कि इस school bus को आपको कहा लेके जाना है? स्कूल. तो पहले हम कहा जाएंगे? यहां जाएंगे फिर यहां से यू टर्न लेंगे ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे जाना है स्कूल हमें? यहां से हम स्टार्ट करेंगे. ऐसे गए, ऐसे गए, फिर ऐसे यहां से हमने कट लिया, फिर यहां से हमने कट लिया, यहां से भी कट लिया, यहां से कट लिया, यहां से कट लिया और यह हम पहुच गए? school कहां पहुच गए हां school one more time ma'am ma'am will show you like this यहां से गए यहां से गए यहां से फिर यहां से यहां से यहां से यह like this like this then we take a u-turn like this like this and we have reached to school okay so this is all for today आज हमने किसके बारे में पड़ा है my school आज हमने किसके बारे में पड़ा है my school you need to fill the details like this और आपको क्या करनी है tracing और coloring भी करनी है किसके bus की ठीक है in the next class I'll be back with something new and exciting activity till then bye किसके बारे में पारे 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 में